हेलो एवरीवन, नमस्ते एंड welcome back. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ zero cost organizer, जिससे आप अपने घर को ऑर्गेनाइज रख सकते हैं और वो भी बिना एक भी रुपए खर्च किए हुए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो मेरा organizer है, इसके लिए मैंने एक कपड़े का बॉक्स लिया है। आप कोई भी मिठाई का बॉक्स, चॉकलेट का बॉक्स या कोई भी साड़ी वगैरह का भी बॉक्स ले सकते हैं। बस इस तरीके का वो बॉक्स होना चाहिए। और इसे जिसका जो अंदर वाला पार्ट है, इस इसे मैं थ्री पार्ट में डिवाइड कर लूँगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। स्केल की हेल्प से मैंने यहाँ पे निशान बना लिया है और अब मैं इसे कैंची से कट कर लूँगी। तो इसे आप चार भाग में भी डिवाइड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बस तीन भाग में डिवाइड किया है और इसे मैं अब सीजर से कट कर लूँगी। सारे पार्ट को हमें अलग कर लेना है, थ्री पार्ट्स को, और बहुत केयरफुली आपको इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ तीन पार्ट में मैंने इसे डिवाइड कर लिया है। अब क्या करना है, जो कवर वाला भाग है उसके अंदर हमें इसे फिक्स कर लेना है इस तरीके से। देखिए, जैसा कि मैं यहाँ वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, आपको बस इस तरीके से इसे फिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे आपका ये तीन स्लॉट बन के तैयार हो जाएगा। इसके बाद मैंने लिया है स्टेपलर और स्टेपल कर लूँगी इसे, इसके तीनों भाग को एक साथ अटैच कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से, ताकि ये खुले ना। आप चाहे तो फेविकोल या ग्लू गन से भी इसे स्टिक कर सकते हैं। और हमारा फटाफट से एक organizer बन के तैयार हो चुका है। इसे थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए मैं यहाँ पे गिफ्ट रैप का एक पेपर था मेरे पास, इसे भी मैंने कोई भी ख़रीदा नहीं है, एक भी रुपए खर्च नहीं किए हैं, जैसा कि मैंने आपसे बोला था स्टार्टिंग में। तो यहाँ पे देखिए, इसे मैंने नीचे रख दिया है और इसे नीचे रख करके इसके चारों तरफ से मैं पेन के हेल्प से एक निशान बना लूँगी। ऐसे करने से आपको कटिंग में आसानी होती है और आपको एक परफेक्ट नाप भी पता चल जाता है। तो बस इसे कट कर लेना है और अंदर के भी लिए मैं इस तरीके से रख करके देख ले रही हूँ। एक निशान बना के मैं इसके ऊपर से ही कट कर लूँगी और कट करने के बाद इसे इसमें फिक्स कर दूँगी। इसी तरीके से बाकी के दोनों पार्ट को भी मैं इसमें फिक्स कर दूँगी और इसे मैं चिपका नहीं रही हूँ, आप चाहें तो चिपका भी सकते हैं। मैं इसे एज अ लाइनर यूज़ कर रही हूँ। अगर ये आगे चल के ख़राब हो गया तो मैं इसे चेंज भी कर सकती हूँ। और एक हमारा बहुत ही सुंदर सा organizer बन के तैयार हो चुका है। इसे आप बच्चों के स्टडी टेबल पे रखिए, स्टेशनरी ऑर्गेनाइज करने के लिए, या फिर अपने ड्रेसिंग टेबल पे भी रख सकते हैं अपने मेकअप आइटम को ऑर्गेनाइज करके रखने के लिए। डाइनिंग टेबल पे भी आप इसमें अचार या फिर जो भी नमक नमक वगैरह हम रखते हैं, क्रुएट सेट वगैरह रखते हैं, वो भी आप डाइनिंग टेबल पे भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं।
बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट organizer की तरफ। तो इसके लिए मैंने एक यहाँ पे बैंक के जो कार्ड आते हैं, एसबीआई बैंक के कार्ड का ये बॉक्स था मेरे पास, जो कि बहुत ही सुंदर था और बहुत ही मजबूत था। और इसके नीचे के साइड में यहाँ मैग्नेट दिया हुआ है जिससे कि इसमें चिपक जा रहा था, बहुत ही अच्छे तरीके से ये लॉक हो जाता है। तो इसको भी मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसे एक organizer बनाऊं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक वॉलपेपर और वॉलपेपर को इसके नाप के अकॉर्डिंग, जैसा कि मैंने बताया था, आप इसको नीचे रखिएगा और ऊपर रख करके इसे कट कर लेना है। इसके बाद इसके नीचे का स्टिकर निकालते हुए केयरफुली आपको इस पर स्टिक कर लेना है। जैसा कि मैं यहाँ पे कर रही हूँ, स्टार्टिंग पॉइंट से आपको स्टिक करना है और फिर धीरे धीरे इसका नीचे का जो स्टिकर होता है उसे रिमूव करना है। तो देखिए इसी तरीके से बहुत ही ईजिली ये स्टिक हो जाता है और वॉलपेपर किसी भी organizer को बनाने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसे स्टिक कर लिया है। एक बार अगर गलत लग जाए तो आप इसे निकाल के भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि लगा दिया तो वो फिक्स हो गया। और अगर आपके पास वॉलपेपर नहीं है तो कोई भी प्रिंटेड पेपर आप इस पर स्टिक कर सकते हैं। तो देखिए हमारा वॉलपेपर इस पर बहुत ही अच्छे तरीके से ऊपर में स्टिक हो गया है। अंदर में बिल्कुल भी स्टिक नहीं करूँगी क्योंकि अंदर में ये बहुत ही सुंदर है देखने में। और ये जो स्टिकर के पीछे का पार्ट निकला है इसे मैं एज अ लाइनर यहाँ पे यूज़ करूँगी, क्योंकि ये बहुत ही इसका जो सरफेस होता है वो चिकना होता है और इसे आप एज अ लाइनर बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैं कुछ भी रखूँ तो मेरा बॉक्स ख़राब ना हो, इसके लिए मैंने यहाँ पे लाइनर का यूज़ किया है। और इसमें मैं ऑर्गेनाइज़ करूँगी अपने सारे लिपस्टिक को। तो देखिए एक ही बॉक्स में मेरे कितने सारे लिपस्टिक्स आ गए हैं यहाँ पे और देखने में भी अच्छा लग रहा है और बहुत ही सुंदर लगेगा आप इसे ड्रेसिंग टेबल पे रखेंगे तो। और जो लाइनर है वो गंदा भी हो जाए तो उसे हम चेंज कर सकते हैं, इसीलिए किसी भी चीज़ के नीचे में एक लाइनर ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट organizer देख लेते हैं। इस वाले organizer का मैंने एक सेपरेट वीडियो डाला हुआ है, इसे मैंने कैसे बनाया है। ये एक शू बॉक्स का मैंने बनाया था और अंदर में आप जो येलो और वाइट का प्रिंट देख रहे हैं वो एक वॉलपेपर मैंने लगाया है। इसे भी मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, अंदर में डिवाइडर बनाया है और बाहर में मेरे पास एक वेलवेट का कपड़ा था वो मैंने लगाया है। कुछ लेस और कुछ स्टिकर्स वगैरह लगा के मैंने इसे डेकोरेट किया है और इसमें मेरी बेटी के सारे हेयर क्लिप्स वगैरह ऑर्गेनाइज रहते हैं। ये वाला जो organizer है इसे मैंने बॉटल के बॉक्स का बनाया था और इस पे भी मैंने वॉलपेपर ही लगाया है और कुछ लेस से इसको डेकोरेट किया है।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने यहाँ पे लेस लगाया है और ये ऊपर में मैंने वॉलपेपर का ही स्टिकर बचा हुआ था मेरे पास, वो मैंने लगाया है। और ऊपर का जो इस तरीके का कैप होता है फ्लिप करने वाला, उसे मैंने कट करके नीचे बेस में लगाया है, जिससे कि हमारा बेस जो है वो मजबूत भी रहे और ज़्यादा गंदा भी ना हो। तो ये काफ़ी मजबूत बॉक्स था। इस तरीके के बॉक्स का यूज़ आप कर सकते हैं। इसमें स्टेशनरी रखना चाहते हैं तो वो भी आप ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जितने भी घर के कॉम्ब थे उन सभी को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए इस बॉक्स का यूज़ किया है। नेक्स्ट जो organizer मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो एक कप के बॉक्स का मैंने बनाया है। ये देखिए, कप के बॉक्स का जो ऊपर का ढक्कन होता है उसको मैंने कैसे बनाया है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने फैब्रिक यूज़ किया है और ये जो फैब्रिक आप देख रहे हैं वो मेरे पुराने सोफ़े के कवर का है। इसे कट करके मैंने इसे चारों तरफ से अच्छे से पेस्टिंग करके लगाया है और नीचे में थोड़ा डेकोरेशन के लिए मैंने इस पर एक लेस भी लगा दिया है चारों तरफ से और हमारा सुंदर सा बास्केट बन के तैयार हो चुका है। आप इसमें बहुत सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे वार्डरोब में यूज़ करती हूँ और मैं इसमें अपने बेटे के सारे टी शर्ट को ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ। इसी तरीके से दो चार आप बना सकते हैं और कपड़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। काफ़ी सारे टी शर्ट इसमें आ जाते हैं और बच्चों को भी निकालने में, रखने में इजी होता है। अधिकतर हमारे पास कुछ ऐसे बॉक्स होते हैं किचन में यूज़ करते हैं जिन्हें हम और कुछ नए नए बॉक्स अगर हम ख़रीद लेते हैं तो पुराने बॉक्स को डिस्कार्ड कर देते हैं, तो उन्हें आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं वो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये वाला जो बॉक्स था ये पुराना हो चुका था, किचन में मैं यूज़ नहीं करती थी। और जैसा कि आप सभी जानते हैं मैं क्राफ्ट DIY वगैरह करती रहती हूँ, तो उससे रिलेटेड मुझे जो भी चीज़ें मिलती हैं वो मैं इस बॉक्स में रखती हूँ। और जब भी मुझे कुछ DIY organizer वगैरह बनाना होता है तो मैं इस बॉक्स को ले करके ईज़िली इसमें से देख लेती हूँ मुझे क्या चाहिए क्या नहीं। और ये देखिए, ये वही वाला लेस है जिसे मैंने कॉम्ब organizer में लगाया था। तो जैसे कपड़े के पीसेस कुछ वगैरह मिल जाते हैं, सुंदर रहते हैं, तो उसे भी मैं रख लेती हूँ। लेस है, काफ़ी सारे इलास्टिक्स है और कुछ पुरानी राखी वगैरह जो होता है वो भी मैं रखती हूँ। और इस तरीके के जैसे कपड़े पुराने हो जाते हैं तो उन्हें हम कहीं यूज़ कर लेते हैं, तो उस पर जो पैच वर्क या फिर लेस लगा रहता है उसे मैं कट करके रख लेती हूँ अपने DIY में यूज़ करने के लिए। नेक्स्ट वाला जो organizer है इसका भी मैंने सेपरेट वीडियो डाला हुआ है, लिंक मैं सारे वीडियोस के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये एक टॉवेल organizer मैंने बनाया है और ये आटे के पैकेट, सॉरी चावल के पैकेट का मैंने बनाया था। और इस पर मैंने जो फैब्रिक यूज़ किया है वो एक ओल्ड बेडशीट का यूज़ किया है मैंने। ऊपर में मैंने एक हैंगर लगाया हुआ है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, इसका वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। इसे मैं बाथरूम के पास हैंग करके रखती हूँ और जब भी हमारी जो टॉवेल है वो सूख जाते हैं तो मैं इसे इसमें लगा के रख देती हूँ, जिससे कि मॉर्निंग में हस्बैंड को, बच्चों को टॉवेल मांगना नहीं पड़ता है और वो ईज़िली यहाँ से ले सकते हैं। तो आपको मेरा आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको कौन से organizer का आइडिया सबसे ज़्यादा पसंद आया। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.